नौकरी वालों के लिए बड़ी खबर नौकरी वालों के लिए बड़ी खबर कोई परिशानी नहीं होती है कौन से डॉक्यमेंट होते है जमा अगर आपने लाइफ या हेल्थ पॉलिसी में पैसा लगाया है तो उसके प्रीमियम की रसीद देनी होगी हेल्थ पॉलिसी की अवधी में अगर आप या फिर आपके परिवार के किसी सदस्य ने अस्पताल में इलाज कराया है तो उसकी रसीद भी देनी होगी इसके अलावा अगर आपने कोई हिल्थ चेकप करवाया है तो उसका बिल भी देना होगा अगर आप किराय के मकान में रहते हैं तो भी आप टैक्स में छूट पा सकते हैं इसके लिए आपको अपनी कमपनी में किराय की रसीद जमा करनी होंगी मेट्रो और नॉन मेट्रो शहरों में किराय में काफी अंतर होता है अगर आप मेट्रो सिटी में रहते हैं और 8000 रुपे से ज्यादा मकान का किराया अदा करते हैं तो आप इस पर भी टैक्स में छूट ले सकेंगे। इसके लिए आपने रजिस्ट्री के वक्त जो स्टैंप ड्यूटी चुकाई है। उसका प्रूप अपनी कमपनी को देना होगा। बच्चों की पढ़ाई के लिए एजुकेशन लोन के रपेमेंट करने पर भी आपको टैक्स छूट मिलती है। इस तरह की छूट लेने के लिए आपको अपने बैंक से रपेमेंट की रसीद लेनी होगी और ऑफिस में जमा कराना होगा। बच्चे की स्कूल फीस का पेमेंट किया है तो इसकी भी ओरिजनल रसीद जमा करनी होगी।